दोस्तों कॉंग्रेस अध्यच मलिका रुजुन खरगे के बेटे और करनाटक सरकार में मंत्री प्रियंक खरगे ने बगरी से पहले एक बड़ा एलान कर दिया है खरगे ने अप्रतेश रूप से बजरंग दल को कड़ी चेतावनी देते हुए पुलिस से कहा है कि जो लोग कानून अपने हाथ में लेते हैं और कहते हैं वे इंदल से हैं उन्हें लात मारो और सलाफों के पीछे डाल दो अगर कोई स्वैम नेता है और संप्रदाइक मुद्दो के नाम पर जहर उगलता है तो उसके खिलाफ कारवाही की जानी चाहिए मैं आनावश्यक संप्रदाइक दंगे नहीं चाहता सुधन के परिवान पर कानून बहुत इसपश्ट हैं चायवास सहरी सीमा के भी तरों या ग्रामीड छेतर के यदि उनके पास सही दस्तावेज हैं तो उन्हें परिशान ना करें बकरीत का तेवहर बिना किसी आरजगता के मनाया जा सके इसलिए उन्होंने ऐसा बयान दिया आप प्रियंग खरगे के इस बयान पर क्या सोचते हैं कमेंट बॉक्स में अपनी राय ज़रूर लिखे